क्या आप भी लेना चातो इस Spice Money की आडी वो भी बिल्कुल फ्री में तो इसके लिए अब इससे एक डोकुमेंट है आडी बनाने के लिए पैन कर्ड, अधार कर्ड, पास्बुक अगर आपके पास पास्बुक नहीं है तो चेक भी चल जाएगा तो चलिए सीख लेते हैं स्टेप बाई स्टेप Spice Money की न्यू आइडी कैसे बना है तो चलिए रूख क्यों गए चलिए ना अब आपको प्ले स्टोर से Spice Money अप्लिकेशन को डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने के बाद इससे इंस्टोल कर लेना है फिर Language सेलेक कर लेना है अब जो भी परमिशन माँगेगा उससे Accept कर लेना है अलो अलो क्लिक करते जाना है क्लिक करने के बाद आपको Join Now के ओप्सेन पे क्लिक कर देना है फिर आपको यहाँ पर अपना Mobile Number टाइप करना है फिर Guest Started पे क्लिक कर देना है फिर आपके Phone पे एक OTP आगा OTP को फिल करना है और Proceed के Option पे क्लिक कर देना है अब आपको अपको अपनी सबसे पहले Basic Information पे फिल करने है फिल के Option पे आपको क्लिक करने के बाद आपको अपना नाम फिल करना है जो कि आपके Pen Card पे होगा फिर आपको अपना Gender select करने के अपनी Date of Worth फिल करने है फिर आपको Enter Type में Individual select करना है और यहाँ पे एक अपनी फोटो लगा लिनी है तो आपको Click in Live Profile पे क्लिक करना है फिर यहाँ से अपनी फोटो को क्लिक कर लेना है फिर आपको Confirm and Continue पे क्लिक कर देना है अब आपको अपनी वर्थ प्लेस की डिटेल फिल कर लेने हैं सबसे पहले अपनी सोप का नाम एंटर करना है अब सोप को आप कब से कब तक ओपर नगते वो टाइम आपको सिलेक कर लेना है और किस दिन आपको सोप ओपन रहती है जिसे मंडे टूजे आप जिसलेक कर सकते हो फिर आपको सोप का पिंक ओड फिल करना है फिर आपको सोप का अपना एडरेस फिल करना है अब आपको प्रूफ ओप सोप एडरेस को अपलोड करना है इसके लिए आपको camera वाले option पे click कर देना है, click करने के बाद आपको अधार card select कर लेना है, अधार card select करने के बाद आपको अधार card को scan कर लेना है, फिर आपको अपनी detail चेक कर लेना है, कुछ mismatch तो नहीं है, फिर check करने के बाद आपको confirm and continue पे click कर देना है, click करने के बाद आपक आपको नीचे स्क्रूल करना है नीचे स्क्रूल करने का अगरिक के option पर क्लिक करना है फिर यह की खुरिक मेंचों की के करना है अगर आपको distributor को code नहीं पता है तो I don't know any distributor पर click करना है click करने का बद यहाँ पर आपको distributor का नाम और number दिखाएगा इस number को आपको copy करके रख लेना है और फिर okay के option पर click कर देना है अब आपको pen card को scan करना है तो scan को option पर click करना है और अपने pen card को scan करने के बद आपको detail करने को कुछ मिसमेश तो नहीं है फिर आपको confirm and continue पर आपको click कर देना है अब आपको proof of address को scan करना तो scan को option पर click करने के बद आपको अधार काट select करने के बद आपको अधार का फ्रेंट साइड का फोटो और अधार का बैक साइड का फोटो scan करने के बद आपको detail चेक करने के बद आपको अपना bank account select कर लेना है select करने के बद आपको यहाँ पर अपना अकाउंट नोमर फिल करना है ifc code फिल करना है फिल करने के बद आपको account type select करना आपका saving count है या current account है select करने के बद आपको confirm and continue की option पर click कर देना है अब आप bank account के proof के लिए bank account की statement bank की passbook या cancel check upload कर सकतो जैसा कि मेरे पास bank की passbook है तो मैं अपनी bank की passbook को upload कर रहा हूं इसको मैं क्लिक करता हूं और use this पर click करके और इसे submit की option पर आपको click कर देना है अब आपको other data पर click करना है click करने के बद आपको select करना है what is current nature of business को select करने के बद आपको daily transaction कितनी है आपकी पांच लाग से ज्यादा आपको select करने गद आपको तीसरे option में select करने नो की option पर click कर देना है फिर आपको अपनी highest qualification select करने आप 10th पास ओए 12th पास ओए graduate ओए आपको select कर लेना है अब यहाँ पर अपना married इस्टेटर select करने के वाद आपको enter nominy name अपना nominy किसको रखना चाहते है उसका नाम फिल कर देना है फिल करने के बाद आपको यहाँ पर उसका relation क्या है आपको यह select कर लेना है select करने के बाद आपको confirm and continue के option पर click कर देना है अब आपको submit के option पर click करना है जैसे अब submit के option पर click करोगे तो आपकी जो application है approval के लिए भेश देगे अब आपके सोप पे distributor विजिट करेगा और आपके physical verification करेगा physical verification complete होने के बाद उसके बाद आपका ID और password आपके mobile पर आज जाएगा अगर आपको यह वीडियो पसंद दा तो वीडियो को कर दीजे like, channel को कर दीजे subscribe और वीडियो से related खुछ भी doubt से तो आप मुझे direct call कर सकते हो और Instagram पर मुझे direct message कर सकते हो तो चले मिलते हैं इसी परकार की next वीडियो में जब तक के लिए take care bye bye